आज हम अचारी मसाला आलू बनाएंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही ये कम समय में बन करके तैयार हो जाता है। इसे आप सफ़र में भी ले जा सकते हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हम पैन को गरम कर लेंगे और उसमें 2 चम्मच धनिया डाल देते हैं साबुत। साबुत हमने मसाला लिया है, 1/4 चम्मच मेथी दाना, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच सौंफ हमने लिया है, आधा चम्मच राई हमने लिया है और 1/4 चम्मच यहाँ पर हमने अजवाइन लिया है और आधा चम्मच यहाँ पर हमने काली मिर्च लिया है, जिससे कि बहुत ही चटपटा लगेगा। और 2 हमने सूखी लाल मिर्च लिया है, ये कम तीखी वाली है, अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो तीखे वाले लाल मिर्च ले सकते हैं। हमने 2 ही लिया है। और इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे जब कलर चेंज हो जाए और खुशबू आने लगे। मसाले भुन गए हैं, मसाले को ठंडा होने देते हैं। अब हम कढ़ाई में तेल को गरम कर लेते हैं। तेल हमने सरसों का लिया है। सरसों का तेल कच्ची घानी होती है और मुझे सरसों के तेल ज़्यादा पसंद आती है। आप किसी भी तेल में बना सकते हैं। तेल को गर्म होने पर इसमें हम आलू डाल देते हैं। छोटे वाले आलू हमने लिया है, जिसे हमने उबाल करके लिया है, छिलके हटा दिए हैं और तेल में डाल करके इसे हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक ये लाल कलर का ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे ये लाल हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। थोड़ा सा हम कलछी को तिरछा कर लेते हैं ताकि जो भी एक्स्ट्रा तेल है वो कढ़ाई में वापस चला जाए। तो सारे आलू को हमने निकाल लिया है। जो कढ़ाई में तेल बचा हुआ है उसमें हम डाल देते हैं जीरा, तड़कने देते हैं, थोड़ा सा हींग डाल देते हैं, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। एक हमने बारीक कटे हुए प्याज डाला है, उसे हम फ्राई कर लेते हैं चलाते हुए। अब हम इसमें बारीक कटे हुए हरी मिर्च को डाल देते हैं। तीखा आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसे चलाते हुए हम भून लेते हैं। जब प्याज और हरी मिर्च भुन जाए तब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे से ये भुन गया है। तो सबसे पहले कलर के लिए हल्दी का पाउडर डाल देते हैं और काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है, तीखा नहीं होता है। और इसे हम चलाते हुए थोड़े देर के लिए फ्राई कर लेंगे और उसमें फ्राई किए हुए आलू को भी डाल देते हैं। और इसी के साथ साथ इसमें हम टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देते हैं। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा काला नमक डाले हैं, उसके बाद हमने सफ़ेद नमक डाल दिया है। और जो हमने मसाले भून करके रखे थे उसे हमने दरदरा पीस लिया है और इसे हम चलाते हुए भून लेंगे। अभी हमने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है, नहीं तो मसाले जो है जल जाएंगे। पहले से भी मसाले भुने हुए हैं। तो इसे चलाते हुए अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो मसाले जो है अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम यहाँ पर आधा कप पानी डाल देते हैं ताकि मसाले अच्छे से आलू के साथ मिक्स हो जाए। तो अब हम क्या करेंगे, इसे हम ढक करके पकाएंगे। तो यहाँ पर हम ढक्कन चढ़ा देते हैं और 1 से 2 मिनट के लिए छोड़ देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो आप देख सकते हैं 1 से 2 मिनट हो गए हैं, ढक्कन अब हम हटा लेते हैं और इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसको चटपटा बनाने के लिए यहाँ पर हम आमचूर का पाउडर डाल देते हैं। आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं और बारीक कटे हुए हम धनिया भी डाल देते हैं। गैस को बंद कर देंगे और इन सभी को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं। ये सब्जी बन करके तैयार है। इस सब्जी को आप पूड़ी, दाल चावल, रोटी पराठे के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आप इस सब्जी को बनाइएगा तो कमेंट में आप हमें ज़रूर बताइएगा कि सब्जी कैसे लगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।